पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है खेल के मैदान में अक्सर आप खिलाडियों को खेलते हुए देखते हैं एक टीम से दूसरे टीम के बीच काफी ज़ादा कॉम्पेटिशन रहता है प्रतिभागी आमने सामने रहते हैं और प्रतिभागी एक दूसरे को लगतार हराने की कोशिस करते हैं खेल के मैदान में खिलाडी अपने अपने अंदाज में खेलते हैं और उस अंदाज में कोई खिलाडी जीत जाता है किसी खिलाडी की चर्चा जबरदस्त होती है वैसा ही हाल राजनीती के मैदान में भी होता है राजनीती मैदान में दो खिलाड़ी जब आपस में भिड़ जाए तो मजदार खेल बन जाता है ऐसा ही कुछ मामला हुआ है कि राजनीती के दो बड़े धुरंदर खेल के मैदान में उतर गए हैं बैट और बल्ला ले करके जिहां एक खिलाडी जिसने बैट पकड़ा है और दूसरा जो बॉल डाल रहा है यह पूरा मामला आपको बता दे कि सिमांचल से जुड़ा हुआ है सिमांचल में पैनोर्मा ग्रूप के मालिक संजीव मिश्रा और बै पॉल में ही आपको यह बताते चलें कि अब विधान सबाचुनाओ की तैयारी चल रही है विधान सबाचुनाओ के पहले दो राजनीतिक खिलाडी धुरंदर खिलाडी एक दूसरे को खेल के माध्यम से दर्शाने की कोशिस कर रहे हैं कि हम एक दूसरे के जवरदस तरीके स से राजनीति में खिलाडी है और जवरदस तरीके से एक दूसरे कॉंपडिशन दे सकते हैं एक तरफ बैदनात महता तो दूसरे तरफ संजीव मिश्रा संजीव मिश्रा के पैनोर्मा स्टार सीजन सेबन की शुरवात हुई है और इन दोनों ने मिलकर जिस तरीके से बैटि बैदनात महता बॉलिंग करते हुए दिख रहे हैं और फिर क्या था जब बैदनात महता बॉलिंग करते हैं तब संजीव मिश्रा उनके बॉल पर जवरदस तरीके से शौट लगाते हैं इस शौट के माद्यम से वो दिखाने की कोशिस करते हैं कि अब हम भी किसी से कम नहीं देखे चातापूर बिधान सबात शेत्र है और चातापूर बिधान सबात शेत्र से दोनों की दावेदारी लगतार बढ़ती चली जा रहे हैं एक तरफ संजीव मिश्रा तो दूसरे तरफ बैदनात महता सुपॉल में है हाला कि बैदनात महता की चर्चा कहां से है ये देखन ये हमारे चैनल के साथ बहुत बहुत धनेवाद। ये हमारे चैनल के साथ बहुत धनेवाद।